श्रवस्ती के गिलोला थाना शेत्र में कोटे के चुनाव में धंदली के बाद बवाल हो गया इस दोरान दोनों पक्ष सियाई समर तक आपस में भिड़ गए पुलिस के पहुचने के बाद मामला शान्त हुआ और विवाद को बढ़ता देक अदिकारियों ने चुनाव को रद करने का फैसला लिया जंता बटोरा जात है जंता ज्यादा देखत है निसा देवी के तरफ तैसर इमांदार परधान चोरी कईकर बेहमानी करत हैं कि निसा देवी कहीं है जीता न देई पूजा कहीं है जिता आप प्रसासन से क्या मांग करती हैं मिर्जापुर के विंद्यवासिमी मंदिर परिसर में पान और गुटका खाने से गंदगी फैलाने के खिलाव जिला प्रशासन ने कड़ी कारेवाई शुरू की जिलादिकारी प्रेंका निरंजन ने निरदेश्दिये और तमाकू नियंतर विभाग ने अभियान चलाया और 16 लोगों से 32 सो रुपए का जुर्माना वसूला अमंदर परिसर को पूरी तरह तमाकू निशेस्थल घोशित कर दिया गया और चेतावनी भी लगाई गई दोशियों पर 200 रुपए का जुर्माना लगाए जाएगा सुल्तानपूर पुलिस को बदमाशों ने खुली चुनोती दे दी है दिन दहाडे करीब आदा दर्जन नकाब पोज बदमाशों ने असले कि नोक पर सर्फरा व्यवसाई के यहां पर लाकों के जेवरात और नगदी को लूट लिए साथ इखुले आम पिस्टल लहराते हुए नज़र आए बदमाशों की इस घटना से इलाके के लोगों में हरकम मचा हुआ है और पुलिस की सकबाल पर भी सवाल उठ रहे है तेज बारिश के कारण चांदिया पुर गाउं में कमरे की दिवार गिर गई जिसमें चार बच्चे दब गए पुलिस ने मलबा हटा कर घायलों को मेडिकल कॉलिज बेजा जहां डेड़ वर्षिया बच्चे की मौत हो गई यहाथसा तीवर कोतवाली शेतर में हुआ जहासी के मौरानीपुर में अंटी करप्शन टीन ने शिक्षा मित्र मनीश तिवारी जो ग्राम बुकारा कई शिक्षा मित्र पा पतपर तैनात है जिसे आज टीम ने आधार कारण बरवाने के नाम पर तीन हजार की रिश्वत देते हुए रंगे हातों गिरफतार करने का सफलता हासल की जिसे पढ़कर मौरानीपुर कोतवाली लाए गया जहां उसके विरुद कारिवाई अमल में लाई जा रही है हर्दोई के मेडिकल कॉलिज के ब्लड बैंक में एक दबंग युवक ने लैब टकली नीशन सरवोदे सिंग के साथ मारपीट की और उनकी चेन तोड़ दी आरोपी राजु सिंग की सरवेंदर सिंग से पुरानी रंजिश थी गटना का वीडियो वाइरल हो रहा है नव विवाहित का शव मिला माई के पक्ष ने ससरॉल वालों पर हत्या का अरोप लगाया और साथ ही मृतिका की शादी दो साल पहले ही हुई थी और उनकी तीन माह का नवजात शिशू थै पुलिस ने शव को पोस्ट मॉटम के लिए भेजा और मामली की जाज शुरू कर दी है प्रयाग राज के अतरसुरक्षा इलाके में मदरसे में नकली नोट छापने की फैक्टरी का भंडा फोड हुआ मौलीवी मोहमद तफसीरूल और तीन अन्य को गिरफतार किया गया और तीर लाक रुपे नकली नोट बरामत किये गए ये फैक्टरी मदरसा जामिया हबीबिया मस्जित के आलम में चल रही थी पुलिस ने मुकबीर की सूचना पर छापा मारा और आरोपियों की गरफतार कर लिया बिजनौर के गाउं जमालपुर मीमचा में उच प्रात्मिक विद्याले में मुक्य अध्यापिका दीपारानी ने पिछले तीन सब्ता से बच्चों को मिड़े मील में मिलने वाले फल और दूद वित्रित नहीं किया मिड़े मील के खाते में धनराशी उपलब्ध होने के बावजूद बच्चों को अवश्यक खादे बदार्स नहीं मिल रहे वीपरानी ने इस स्विम्मिदारी से इंकार कर दिया जबकि ग्रामपरधान ने पांच महीने से फसे पैसे का हवाला देते हुए बच्चों को दूद और फल देने से मना कर दिया बेसिक शिक्षा दिकारी ने बताया कि शिक्षा के आपसी मुटाव के कारण हिस्तिती बन रही है और जल्ग समाधान की उम्मीद जिताई जा रही है पूकरी हरिशंकर रौता मोता मार्ग में भारी बारिश की कारण है बारी बारिश की शिक्षा दिकारी ने जानकारी है और उन्होंने आस्वासन दिया है कि एक दो दिल में इसको ठीक करवारी है पूकरी हरिशंकर रौता मोता मार्ग में भारी बारिश की कारण पिछले एक महिने से बंध है इसमें 25 गाओं का संपर्क कट गया ग्रामिणों को 32 किलो मीटर की अतरिक्त दूरी तय करनी पड़ रही है जिसके वगर बती महिलाएं और बीमाद लोगों में गंबीर समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है संकर मोडर मार्क एक महना से बंध चला है और इसमें 25 गाओं आते हैं और लोगों को दुख भी मारी में पर्षप कालिंड में और कई मामलों में बहुत परिशानी हो रही है नीचे 32 किलो मेटर लोगों को पड़ शिनाओं से जो लिगो के आने पड़ रहा है जिसमें वो मार्क भी गाड़ी जाने लाइक ने है उसको पर बीटीबार्ट्मेंट जो है चुपीशादी एक रूर्ली पोख्री के रूर है कही बार छेत्र के सामाजिक करे करता हो ने डीबार्ट्मेंट को सूचना भी दे दी उसके बाद जो है इस कृया पड़ है गाजियाबाद के थाना नंद ग्राम में 21 अगस्त को एक महिला द्वारा अपने उपर आइसेट फेगने की घटना का खुलासा हुआ जाज के दोरान पता चला कि महिला खुद मास्टर वाइन थी पुलिस ने महिला और उसके दो अन्ने को गिरफतार कर लिया सीसी टीवी फुटेज से घटना का खुलासा हुआ गाजियाबाद के थाना शीलंपूर में शीलंपूर गाडन पुलिस ने इंस्टाग्राम के माध्यम से नमालिक लड़की को जाल में फसाकर लाको रुपए के अबूशण शीनने वाले शातिर आरोपी तरुण मीना को गिरफतार कर लिया डीसी पी ट्रांस हिडन निमीश पटिल के अनुसार तरुण के पास से अबूशण बेच कर अरजित किये गए दो लाग पिचतर हजार रुपए बरामत किये गए करीब एक साल पहले लड़की तरुण के संपर्क में आई थी इसके बाद वो उसे ब्लाक मेल कर आबूशण मंगता रहा और उसके तश्वीरें वाइरल करने की धंगी देता रहा थाना शाली माउर गार्डन पे वादी द्वारा एक सुचना दी गई जिसमें उसने बताया कि एक व्यक्ति ने उसके साथ इंस्टाग्राम पे दोस्ती करके उसके फोटोज लेके वाश्वीरेल करने के धंकी देकर उससे जो गहने होते सोने के वो उससे ले लिये थे इस सुचना मिलते ही थाना शाली मार गार्डन पे सुसंगत दारावा में ए उसके अभीक को पकड़ने के लिए टीमों का गठन किया गया उसक्रब में आज पुलिस टीम ने तरून मीना जो एक किस साल का है और शाली मार गार्डन का एक्सरेशन बन का रहने वाला है इस अभीक को गिरफतार किया गया जिसने इस करहा है अभी और शाली में ये उसके अगन।